जो डेली टास्क है वो यह है इस क्वेश्ण में क्या है हमें कोई टेस्ट केस्ट नहीं है इसमें दो नंबर्स गिवन है एन और के और एक स्ट्रिंग एस किवन है हमें क्या करना है और मजब्स इतना ही है दो सिर्फ 3 ही इन्पूट्स है और इन्पूट्ट में क्या है जो । इस्त्रिंग क्या है nauぎ है उसकी साइज जो है वो b nanya है s से और हमें वो print करनी है और वो हम s से बनाएंगे और इस तरीके से बनाएंगे कि हम उसमें s के अंदर या तो हम last character string का delete कर सकते हैं या फिर हम string को duplicate कर सकते हैं s को हम s plus s कर सकते हैं और फिर delete कर सकते हैं फिर duplicate कर सकते हैं और यह operations अब कितने भी number time कर सकते हैं जो लेक्सोग्राफिकली सबसे स्मॉलेस्ट स्ट्रिंग पॉसिबल हो पर वो बने इन दो उपरेशन से एस के साथ जिसकी लेंद एन है सपोज ये एक्जाम्पल है एट शिक्स अच्छा इसके अंदर एक और चीज नोटिस करने वाली है जो एन और के है वो दोनों 5,000 से कम है इसका मदलब एन के होनी चाहिए complexity इसकी पॉर शॉर ये थोड़ा पहुत हिंट तो हम लोग सोची सकता है सबको पता चल रहा है ना hello I guess question बहुत clear है हमें एन साइज की string दे रखिये जिसे 8 है 8 साइज की string दे रखिये हमें 16 साइज की string बनानी है इस string से और उस string में हम क्या कर सकते हैं या तो string का last character delete कर सकते हैं या फिर string को duplicate कर सकते हैं s को s plus s कर सकते हैं और कितने भी number of times कर सकते हैं कोई problem नहीं है the only thing is कि हमें वो जो string बन रही है in the end k साइज की वो लेक्सिक को graphically smallest string possible हो तो इसके अंदर देखते हैं अगर a b c d है तो जैसे में last cut d delete कर सकती हूँ c delete कर सकती हूँ b delete कर सकती हूँ सिर्फ a बचता और a को five times देख सकती हूँ यह lexicographically सबसे smallest है तो एक test एक case तो मैं यही ले लोगी जब मेरा s of 0 a है तो smallest lexicographically string हर बार क्या हो सकती है a का repetition हर बार और कर दो उसे five times repeat बन गई वरना हम क्या कर सकते हैं जैसे हम cases बना सकते हैं normal brute force apply कर सकते हैं जो string lexicographically smallest बन रहे हैं उसे हम देखते जाएंगे जैसे start करते हैं ऐसे डी तो डी को हम या तो 16 times repeat कर सकते हैं अब हमने दूसरी string ले रही डी डी बी को क्या ना हम बहुत बार repeat कर सकते हैं तो वह भी हमारे पास एक स्ट्रिंग हो गई एक स्ट्रिंग हो गई डी बी सी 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 जब तक इसकी लेंद 16 नहीं हो जाती है और हम यह जो सारी देखते हैं जैसे यह copy किया एंड वी पेस्टिट ओवर हैं तब तक मैं कोट समझा देती हूं यहां तक हम लोगों ने इंपुट्च लिया है सारे इंपुट्च लेने के बाद में मैंने केस कंसिडर किया है सपोज एस ओफ जीरो जो है वो मेरे पास ए है इस केस में ए नहीं है अगर एस ओफ जीरो ए है तो लेक्सिकोग्राफिकली स्मॉले स्ट्रिंग क्या बनेगी के लेंद की हर बार ए प्रिंट करा दो and that's over अगर ऐसा नहीं है अगर एसा ओ enlar Adm तो यह वाला कोड रहन होगा मैं ऐसे आन्सर जो फ्रिंग वह अ तब तक मेरी size जो है SS की कम है के से तब तक मैं add करती रहोंगी और SS.size अगर के से बड़ा हो जाता है तो मेरे को लास्ट की कुछ elements pop करने पड़ेंगे जो मैंने pop किये और string जो है finally उसका मैंने minimum लिया and then last answer print करा दिया so is question में basic brute force लग रहा था और brute force का तरीका क्या था हमें प्रिफिक्सिज लेने प्रिफिक्स और उन्हें हर बार repeat कर ला है जिजहें डीबी डीबी डीबीड कर लो डीबीसे डीवी से डीबीसे डीवी एक कर लो जब इसका code ये है नव लेट कम तो दे मोस्ट इंट्रस्टिंग वेसिन आफ टोडे और अभी तक कि मैंने जितने भी क्वेशिन स्कराइब है सबसे इंट्रस्टिंग प्रेशिन यही है जो मैं आपकर आने वाले हूं क्योंकि इसमें कुछ भी और नहीं सोचना है बहुत कुछ भी और सोचना ही नहीं है जो नॉलेज हमारे पास already है हमें उसे use करना है तुम मेंसे काफी लोगों ने इसको try दिया होगा और वैसे काफी simple question भी है इस question को समझते हैं क्या क्या है इस question में हमें दो integers given है n और m यह denote करें metrics की size को और metrics जो है हमारा वो n cross m का है और then उसके बाद में हमें elements दे रखें जिनके अंदर n lines है और हर line में m integers है और जो सबसे important बात इस question की वो बात यह यह मैं वापस आती हूँ उस point पे उससे पहले मैं समझाती हूँ उस question में चाहिए गया हमें एक metrics B construct करना है metrics A से जिसकी size B की जो size है वो metrics A जैसी हो और B I J जो हो हमारा A I J का multiple हो और B के अंदर जो adjacent cells है वो differ कर रहे हो तो किसी के वो जो differ कर उनका जो difference हो वो हो K की power 4 और where K is greater than equal to 1 और यह हमें ensure करना है तो हम कैसे करेंगे और A I J का multiple जैसे अगर यह वाला metrics है suppose 1,2,2,3 Google Docs पात है 1,2,2,3 suppose यह हमारा metrics है यह A metrics है इसे हमें B metrics बनाना है तो कैसे बनाएंगे जो सबसे पहला element है वो एक तो one का multiple होना चाहिए तो इस वाले example में हमें जैसे क्या answer दे रखा है इसी को वापस copy paste कर लेता है जो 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 है वो तू का multiple है तू जो है वो तू का multiple है तू जो है वो तू का aij के multiples है next condition क्या है जो भी जो भी बी के अंदर जितने भी elements है वो अपने adjacent elements से k की power 4 में differ करने चाहिए where k is greater than equal to 1 तो 1 और 2 का difference 1 है हां और 1 का हम लिख सकते है 1 की power 4 तो यह valid है 1 और 2 का यहां पे difference 1 है इसको हम लिख सकते है 1 की power 4 तू और 3 का भी बन है एंद 2 और 3 यहां से भी बन है तो इसका मदब यह हमारी सारी conditions satisfy हो ही है अब देखते हैं इस वारी line को हम कैसे exploit कर सकते हैं हमें basically इस वारी line को exploit करनी है और जो हमारा bij का element है हमें जो print कराना है वो 1 से 10 तो पावर 6 तक होना चाहिए चलो इस line को exploit करके देखते हैं मेरको bij क्या चाहिए aij का multiple चाहिए और aij जो है वो 1 से 16 तक है तो क्या मैं यह आप एक constructive approach लगा सकती हूं कि bij को मैं हर बार ऐसा कर दूं कि b of i j जो है वो मेरा क्या है lcm of all numbers from 1 to 16 ऐसा कर सकती हूं किया मैं क्योंकि अगर ऐसा हुआ 1 to 16 के multiple को suppose मैंने मान लिया हमारा x तो bij तो फिर बताओ कोई भी element aij में ऐसा present हो सकता है क्या जो x को डिवाइड ना करें इंपॉसिबल तो जो lcm of all numbers from 1 to 16 उसको मैं bij कुछ कुछ जगे सेट कर सकती हूं हर जगे नहीं कर सकती क्योंकि मेरे को consecutive elements जो है उनका difference k की पावर 4 जाहिए एक और constructive approach लगाते लिए इस question में प्यवान में पेहली प्लेस पर exit कर दिया अभी यहाँ पे एक्सविट ने कर सकती हो और यहाँ पे भी expert ने कर सकती पर मैं यहाँ पे X fit कर सकती हूँ यहां पर भी अगर मैंने X fit कर दिया तो मैं यहां पर X fit कर सकती हूँ और यहां पर X fit कर सकती हूँ बागी इन तीन positions पर मैं X fit नहीं कर सकती हूँ तो और पर मेरे को क्या चाहिए कि इन तीन positions पर यह इन तीनों का multiple भी रहे यह दो position पर मैंने X fit कर दिया one or three की चाहिए मैंने x fit कर दिया पर इन दो positions में मिरको क्या चाहिए x नहीं चाहिए पर इन दो का multiple भी चाहिए तो मैं क्या करने वाली है यह जो position है मैं इसको करने वाली x plus जिस position पर मैं fit नहीं कर पा रही हूं इस position कुछ position पर मैंने जैसे मेट्रिक्स जो भी हुआ ऐसा बनना चाहिए x x x x अभी जैसे कुछ कुछ position पर मैं x fit नहीं कर सकती तो मैं यहां पर क्या fit करूंगी x plus के ओफ कि जीरो कॉमा कि वन की पाओ फूर इस तरीके से और यहां पर भी कंट्रोल कि जीरो वार्ण टू त्री सपोज सपोज यह जो मेट्रिक्स है मेरी यह टू क्रॉस फॉर की है यह टू क्रॉस फॉर मेट्रिक्स है तो पहला एलेमेंट मैंने x fit कर दिया दूसरा एलेमेंट मैंने क्या fit किया x plus a of 0 1 की पावर 4 ताकि इन दोनों का जो डिफ्रेंज रहे वो क्या रहे यह नंबर और यह नंबर की पावर क्या ओल्रोडी 4 है और यह वाला नंबर ध्यान से देखोगे तो यह किस से डिविजबल है ऐसे ही a of 0 3 से डिविजबल है तो इस question को ऐसे अप्रोच करना है इसका code भी देख लेते हैं और बहुत सिंपल सा है तो पहले हम देख लेता है कि 1 से 16 तक का जो LCM है इनका जो LCM है वो हमारा 10 to the power 6 से बढ़ानी हो जाता है तो LCM कैल्कुलेट कर लेता है LCM of numbers from 1 to 16 अच्छा LCM कैल्चुलेटर यहां पर मैं सारे नंबर्स जाल देती हूं तो हमारा LCM यह आ रहा है कि 10 to the power 6 से बढ़ानी है तो इसका code भी अभी के अभी लिख लेता है और और सब्विट करके देखते हैं एक्सेप्ट होनता है कि नहीं होता है पहले मैं यह नंबर ऊपर टिक्लेर कर देती हूं कॉंस्टेंट इंड एंड इस इकुल स्टू और यह नंबर क्या है LCM है 1 to 16 तक का चलो LCM हम लोगोंने निकाल लिया और एक इंपुट लेके देखते हैं यह वाला इंपुट लेते हैं इंट N, M, C, N, M इंट X, C, N, X मेरी अल्गरुथम की अकॉर्डिंग मैं क्या कर रही हूं मैंने अपने नंबर्स कैसे सेट किये थे जैसे की वापस लेखते हैं यहां पर मैं X fit कर रही हूं यहां पर भी X fit कर रही हूं तो X में किस के according fit कर रही हूं यह 00 index है इसका इसका index 02 है 01 पर मैं fit नहीं कर रही मतलब मैं I plus J के according कर रहीं if I plus J divisible by 2 equals to 0 then c out n else c out n plus x into x into x into x c out and let's see run ho raha hai ki nahi ho raha hai exactly so 7272016 ka multiple hai 1216 ka lcm 720720 hai 16 ka bhi multiple hai अभी मैं वापस यहां पर 72720 नहीं लिख सकती क्योंकि 2 consecutive numbers ka difference जो है वो k की power 4 होना चाहिए where k is greater than 1 तो मैंने यहां पर क्या किया है 72720 में 16 की power 4 add कर दिये फिर again यहां पर मैंने 72720 print करा दिया और यहां पर करा दिया तो यह वाला case तो सही से काम कर रहा है यह वाला भी चेक कर रहते हैं अगें यहां पर दोनों जगे 72720 प्रिंट करा दिया और यहां पर उसके अंदर प्लस 2 की power 4 add करा दिया तो इससे सब बिट करके देखते हैं accept हो जाना चाहिए और उसमें ग्राफ्स वगएरे का कोई यूज नी था इतनी मैच का भी कोई यूज नी था क्या प्रॉब्लम थी मर्टेपल्ट एंड प्रॉब्लम थी मर्टेपल्ट आप रानिंग उन टेस्ट वान रानिंग उन टेस्ट फोर हां एक्सेप्टर इसके ना कोई ग्राफ का यूज नी है कोई इतना बड़ा भी उज नी है नॉर्मल सी बस यही लॉजिक था हमें ल्सीम निकालना वन टू सिक्स्टी का और उसे प्रिंट कराना एवन पोजिशन पर है तो और अगर और पोजिशन पर तो प्लस एक्स की पावर फोर प्रिंट कराना लाट सेट आप इसक्षिन इस वेरी क्लियर और इसका कोड में शेयर कर देती हूं किसी को कोई डाउट है या फिर में मीटिंग एंड करूं कि कोई डाउट है किसी को समझ में आया ना सब को अच्छे से लास्ट वाला 2200 वाला भी क्वेस्टिन कि कि अरे नो प्रॉब्लम लेक समझ में नहीं आया तो बोल देना किसी को भी और बाकी अतल एंड अगर वो तुम्हों खुच से करोगे तो तुम्हें लिटरली बहुत अच्छा पी लाएगा सीपी का फिर से करना है ना चलो फिर मैं चलती हूं अगर नई क्लिया रहे तो एक बार वापस बोल दो और अगर बात में डाउट आता है सेशन ओवर होने के पाद तो एक बार डिस्कॉर्ड में मैसेज कर देना अगर डाउट कोई रह गया हो तो चलो देने इंड करते हूं ओके प्राई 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 यार यार यार